पच्चीस नवंबर से संसद का। और इस वक्त की बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं जो कि यूपी से आ रही है। आपको बता दें यूपी उपचुनाव की मतगणना जारी, तो यह बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। यूपी की सभी नौ सीटों के लिए रुझान आए सामने, तो ये इस वक्त की बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं। उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर जो मतदान हुआ था उनका मतगणना शुरू हो चुका है और नौ सीटों पर जो है रुझान आ जगह जिन, जिन पर सात पर बीजेपी आगे है तो दो सीटों पर समाजवादी पार्टी आगे है। करहल और सीसामऊ में सपा प्रत्याशी आगे चल रहे हैं, तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। करहल सीट से जो है समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आगे नजर है। करहल पर बात की जाए तो ये अखिलेश यादव की सीट थी, यहां से विधायक अखिलेश यादव थे। इस बार जो है समाजवादी पार्टी ने तेज प्रताप यादव को टिकट दिया था, वो आगे चल रहे हैं। और सीसामऊ की बात कर लिया है तो सीसामऊ में नसीम सोलंकी जो कि इरफान सोलंकी की पत्नी है, उनको समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया था, वो भी आगे चल रही हैं। तो नौ सीटों में से सात सीटों पर बीजेपी आगे तो दो सीटों पर समाजवादी पार्टी आगे पार्टी आगे चल रही है। इस वक्त ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, यूपी विधानसभा में हुए उपचुनाव को लेकर सात सीटों पर भाजपा आगे तो दो सीटों पर समाजवादी पार्टी आगे, और समाजवादी पार्टी जिन सीट से आगे वो है करहल और सीसामऊ। मीरापुर पर बीजेपी आरएलडी प्रत्याशी आगे चल रहा है, यहां से आरएलडी प्रत्याशी मिथिलेश पाल प्रत्याशी हैं जो कि आगे चल रही हैं। समाजवादी पार्टी से सुम्बुल राणा यहां पर प्रत्याशी हैं और बीएसपी से शाह नजर प्रत्याशी हैं। तो नौ सीटों के रुझानों में से जो है सामने आ रहा है, तो जिसमें सात सीटों पर बीजेपी आगे चल रही है तो एक दो सीटों पर जो है समाजवादी पार्टी आगे चल रही है। समाजवादी पार्टी जो है करहल और सीसामऊ से यहां पर समाजवादी पार्टी आगे चल रही है। समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी तेज प्रताप यादव और बात की जाए सीसामऊ से इरफान सोलंकी की पत्नी जो है नसीम सोलंकी यहां से प्रत्याशी हैं, वो भी आगे चल रही हैं। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उत्तर प्रदेश उपचुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर। मतगणना नौ ही विधानसभा सीटों पर जारी है, जिसमें से सात सीटों पर बीजेपी तो दो पर समाजवादी पार्टी आगे नजर आ रही है। तो ये उत्तर प्रदेश विधानसभा सीटों पर जो मतगणना हो रही है, गिनती हो रही है वोटों की, नौ विधानसभा सीटों पर चुनाव थे, वो सीटें थीं कटेहरी, मझवां, मीरापुर, सीसामऊ, करहल, फूलपुर, खैर, कुंदरकी, गाजियाबाद। इन सीटों पर वोटिंग हुई थी। बात किया तो तेईस नवंबर को आज मतगणना जारी है, जहां से बात किया है तो नौ में से सात सीटों पर बीजेपी, जिसमें बात की जाए तो मीरापुर सीट जहां से आर एल डी और बीजेपी के गठबंधन यानी कि इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी जो है मिथिलेश पाल वो आगे चल रही हैं। और समाजवादी पार्टी की बात किया तो करहल जो कि समाजवादी पार्टी की पारंपरिक सीट मानी जाती है, सीट पर अभी तक जो विधायक थे वो खुद अखिलेश यादव थे, उनके संसद जाने के बाद इस सीट खाली हुई तो यहां से तेज प्रताप यादव को प्रत्याशी बनाया गया है। तो बीजेपी ने अनुजेश यादव को। और इस खबर पर जो है सहयोगी लखनऊ से संजय पांडे हमारे साथ जुड़ गए हैं। और संजय, बात की जाए उत्तर प्रदेश में नौ विधानसभा सीट पर उपचुनाव की जो है मतगणना हो रही है, वोटों की गिनती हो रही है, इनमें से बात की जाए तो रुझान भी आना शुरू हो गए हैं। नौ में से सात सीटों पर बीजेपी आगे चल रही है तो दो पर जो है समाजवादी पार्टी आगे चल रही है। लेकिन सीसामऊ सीट जो है काफी चौंकाने वाले जो रुझान आ रहे हैं, बार बार वहां का जो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट की थी बदलाव की स्थिति नजर आई थी, लेकिन अब जो है नसीम सोलंकी वहां पर बढ़त बनाए हुए नजर आ रही है। आखिर नौ सीटों का क्या कुछ आंकड़ा नजर आ रहा है संजय?
जी बिल्कुल, बता दें कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश अब पूरी तरीके से बदलापुर में बदल गया है, लोकसभा चुनाव में जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी ने यहाँ पे अपना परचम लहराया था, सैंतीस सीटें जीते थे, लेकिन उपचुनाव को दो हजार सत्ताईस के सेमीफाइनल के तौर पे देखा जा रहा था और ये माना जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी लोकसभा का हिसाब किताब यहाँ पे चुकता करेगी, तो उसी हिसाब किताब को उसने चुकता किया है और भारतीय जनता पार्टी सात सीटों पे आगे बढ़त बना ली है। और ये माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी छह से सात सीटें जीत सकती है। एग्जिट पोल में भी यही आंकड़े सामने आए थे कि छह से सात सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, लेकिन उसके बाद जिस प्रकार से आज आंकड़े और जो मतगणना का जब रिजल्ट शुरू हुआ, काउंटिंग शुरू हुई, तो भारतीय जनता पार्टी देखिए कि सात सीटों पर आगे है। वही बात अगर आप जैसे कर रहे थे अभी कानपुर की सीसामऊ की, जहां पे नसीम सोलंकी बढ़त बनाई हुई है, तो ये मुस्लिम बाहुल क्षेत्र है और यहाँ पे ये माना जा रहा था कि एग्जिट पोल में भी दिखाया गया था कि यहाँ पे नसीम सोलंकी सोलंकी परिवार का जो कब्जा है वो बना रहेगा। तो कहीं ना कहीं वहां पे नसीम सोलंकी को एक जो कई सारे देखा गया कि जब प्रचार प्रसार कर रही थी, कई जगह वो जाके भावुक हो गई और उनके आंखों से आंसू निकलने लगे इरफान सोलंकी को लेकर, अपने पति को लेकर। तो कहीं ना कहीं जो मुस्लिम मतदाता थे वो उनकी तरफ आकर्षित हुए और जो पी डी ए का नारा रहा अखिलेश यादव का, वो भी कानपुर में थोड़ा सा सफल होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि ये अभी शुरुआती दौर के रुझान है, अभी जैसे जैसे गिनती आगे बढ़ेगी, काउंटिंग आगे बढ़ेगा, हो सकता है कि सीसामऊ में भी सुरेश अवस्थी आगे निकले, भारतीय जनता पार्टी वहां पे परचम लहराए, क्योंकि योगी आदित्यनाथ वहां पे गए थे और जमकर प्रचार प्रसार किए थे, बटेंगे तो कटेंगे जैसे नारों पर उन्होंने वहां के लोगों को समझाया था। तो इस स्थिति में कहीं ना कहीं अब ये जो रिजल्ट आ रहे हैं सामने वो चौंकाने वाले नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने जबरदस्त तरीके से इस पूरे उपचुनाव में मेहनत की थी, उनके सारे मंत्री लगे हुए थे, सोलह सोलह विधायक एक एक विधानसभा पे बैठे थे, प्रचार प्रसार कर रहे थे, जनसंपर्क कर रहे थे, भारतीय जनता पार्टी के विचारों को साझा कर रहे थे। तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ये चुनाव पूरी तरीके से जीतती हुई दिखाई दे रही है। अब देखने वाली बात ये होगी क्या समाजवादी पार्टी जो उसका मेन किला है, जो गढ़ है, उसको बचा पाएगी या नहीं बचा पाएगी।
अब बिल्कुल आप हमारे साथ बने रहिएगा संजय पांडे, और सीधा रुख करते हैं नितेश मिश्रा भी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। नितेश, बात की या उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा चुनाव हुई तो उपचुनाव हुई तो उनका जो रिजल्ट है, जो मतगणना आज हो रही है और जिस तरीके से अति उत्साह है समाजवादी पार्टी जो चुनाव से पहले नजर आ रही थी, कहीं ना कहीं रुझानों में वो जो है बैकफुट पर जाती हुई नजर आ रही है। नौ में से सिर्फ दो सीटों पर आगे बढ़त बनाए हुए है, सीसामऊ और करहल। करहल तो पारंपरिक सीट कही जाती है, अखिलेश यादव वहां से विधायक रहे हैं। आखिर क्या लगता है कि उपचुनाव में जो लोकसभा चुनाव की जीत को लेकर समाजवादी पार्टी आश्वस्त नजर आ रही थी, वो अब कहीं ना कहीं बैकफुट पर पीछे जाती हुई नजर आ रही है?
बिल्कुल कपिल, हम आपको बताना चाहेंगे कि समाजवादी पार्टी की एक सबसे बड़ी समस्या रहती है कि वो एक चुनाव जीत कर उत्साहित हो जाते हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी को अगर बात करें तो अगर चाहे चुनाव जीतती है चाहे चुनाव हारती है, उसके बाद भी उनके तमाम कार्यकर्ता, उनके तमाम नेता लगातार रणनीति बनाते हुए दिखाई पड़ते हैं। और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं का लगातार ये बयान भी आता है कि वो हमेशा चुनाव के मूड में रहते हैं, तो कहीं ना कहीं ये उपचुनाव में भी वो तस्वीर साफ तौर पर देखी जा चुकी है। बात करें अगर उपचुनाव की तो उपचुनाव के सबसे पहले जो एग्जिट पोल आए थे उस पर समाजवादी पार्टी ने एक बड़ा हमला बोला था। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने इसका स्वागत किया था। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी भी उत्साहित हो गई थी, महत्वाकांक्षी हो गई थी। उन्होंने ये भी दावा कर दिया था कि वो नौ की नौ सीटें जीतने जा रहे हैं, लेकिन ऐसे में कहीं ना कहीं उपचुनाव को जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के आगामी विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल माना जा रहा था, उसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी लिटमस पेपर के रूप में सफल होती साफ तौर पर दिखाई पड़ रही। सबसे बड़ी बात यह है कि जो करहल जैसी सीटें जहां पर हमेशा से सैफई परिवार का कब्जा रहा था, उन सीटों पर भी कहीं ना कहीं बीजेपी के प्रत्याशी न सिर्फ कड़ी टक्कर दे रहे हैं बल्कि कई राउंड में आगे भी जाते हैं। हालांकि ये अभी जो चुनाव हुए हैं उनके ये रुझान है, रुझान और परिणाम में बहुत बड़ा अंतर होता है, लेकिन कहीं ना कहीं इन रुझानों ने साफ तौर पर बता दिया कि जो एग्जिट पोल इस बार दिए गए थे वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के न सिर्फ पक्ष में थे बल्कि वर्तमान समय के रुझानों में साफ तौर पर देखे जा रहे हैं। अगर बात कर लें तो तमाम चुनिंदा सीटों की, जहां से जैसे अम्बेडकर नगर से अगर बात कर ले तो अम्बेडकर नगर से भी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी का लगातार दबदबा बना हुआ है। फूलपुर की बात करें तो फूलपुर में भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का दबदबा बना हुआ है। हालांकि कुंदरकी में भी एक बार ऐसा लगा कि भारतीय जनता पार्टी आगे निकल गई, लेकिन अभी लगातार वहां पर जो भी रुझान में परिवर्तन आ रहा है। कानपुर की सीसामऊ सीट की अगर बात करें तो सीसामऊ सीट समाजवादी पार्टी की वो पारंपरिक सीट पूरी तरीके से मानी जा रही थी। हालांकि वहां पर अगर बात करें तो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी नसीम सोलंकी की भावनाएं राजनीतिक दल यानी कि समाजवादी पार्टी के आह्वान से ज्यादा काम की, क्योंकि इरफान सोलंकी के ऊपर जो कार्रवाई हुई उसके बाद से वहां पर जो एक धड़ा था, जो कोर वोटर था, वो समाजवादी पार्टी के साथ साफ तौर पर देखा हुआ जाता हुआ देखा जा रहा। लेकिन कुल मिलाकर ये जो सिनेरियो साफ तौर पर सामने निकल कर आ रहा है, ये कहीं ना कहीं बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक बड़ा मैसेज है और एक बड़ा संदेश है। और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार सत्ताईस में उपचुनाव के इस रिजल्ट को पूरी तरीके से कैश करा सकती है, क्योंकि लगातार इन बातों का दावा किया जा रहा था कि उत्तर प्रदेश के ये उपचुनाव दो हज़ार सत्ताईस के मुख्य चुनाव का सेमीफाइनल है, तो कहीं ना कहीं ये सेमीफाइनल भारतीय जनता पार्टी जीतती हुई देखी जा रही। अभी आंकड़े जो सामने आए हैं उसके हिसाब से अगर बात करें, तुलनात्मक अध्ययन कर लें कपिल, तो जिस प्रकार से एग्जिट पोल में समाजवादी पार्टी को दो सीटें और बीजेपी को सात सीटें दी जा रही थी, तो कहीं ना कहीं वो एग्जिट पोल भी एक बार लगातार आ रहा है। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि अगर रुझान और परिणाम में बहुत बड़ा परिवर्तन होता है तो इसके बावजूद भी छह और तीन का आनुपातिक रेशियो कहीं ना कहीं साफ तौर पर देखा जाएगा तो कहीं ना कहीं ये भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी जीत मानी जा रही है। अगर बात करें भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की, उनके प्रत्याशियों की, तो उनके प्रत्याशी ऐसे इतना ज्यादा आश्वस्त रहे कि पहले ही उन्होंने मिठाइयां बनवाना शुरू कर दी थी। तमाम ऐसे प्रत्याशियों की तस्वीरें भी सामने निकल कर आई थी जिसमें धर्मराज निषाद तो पहले ही दही खाते हुए इस बात को लेकर आश्वस्त थे। हालांकि अगर बात करें मुजफ्फरनगर की मीरापुर से, तो वहां से सुम्बुल राणा ने इस बात का दावा जरूर किया कि वो चुनाव जीत रहे हैं। हालांकि चुनाव अभी किसके पक्ष में जाएगा, परिणाम ये जो आ रहे हैं, जो रुझान आ रहे हैं, ये वास्तविक परिणाम बनेंगे ये भी समय बताएगा, क्योंकि कई राउंड की मतगणना होनी है और अभी जो शुरुआती रुझान है बहरहाल उसमें बीजेपी बढ़त बनाए है। कपिल, ओवर टू you.
बिल्कुल नितेश, आप हमारे साथ बने रहेगा, आगे भी आपसे जानकारी लेंगे, उसकी रुख करेंगे सीसामऊ, कानपुर जिले की जो सीसामऊ विधानसभा है वहां से हमारे साथ हमारे सहयोगी जो है लाइव लगातार बने हुए हैं हारून जाफरी। हारून, बात किया है सीसामऊ विधानसभा सीट पर लगातार जो है एग्जिट पोल भी बढ़त दिखा रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं जनता को हमने देखा था कई कुछ जनता जो है बदलाव की स्थिति में नजर आ रही थी, बदलाव की बात कर रही थी। क्या जिस तरीके से जो मतगणना में जो रुझान आ रहे हैं अभी तक बात की जाए शुरुआती दौर में, वहां से नसीम सोलंकी आगे नजर आ रही है, तो क्या माना जाए कि इरफान सोलंकी का जो सिंपैथी वोट था, जो जैसा कि नीतीश ने कहा कि एक हार्डकोर जो वोटर था वो कहीं ना कहीं एक तरफ डाइवर्ट हुआ है समाजवादी पार्टी की तरफ, तो क्या लगता है कि जो जीत का सिलसिला है वो इरफान सोलंकी की जो पत्नी है नसीम सोलंकी क्या कर पाएंगी यहां पर? आ, हारून अनम्यूट कीजिए, हारून अनम्यूट कीजिए डिवाइस को। चलिए, तो लगातार जो हमारे साथ नितेश और संजय पांडे लगातार बने हुए हैं हमारे साथ। नितेश, एक सवाल आपसे जानना चाहूंगा, आपने तमाम जिक्र का, एग्जिट पोलों का जिक्र किया है, लेकिन जिस तरीके से हरियाणा विधानसभा के चुनाव जिस तरीके से आए थे, हरियाणा विधानसभा में कांग्रेस जो है हतोत्साहित नजर आ रही थी और इंडिया गठबंधन, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो चाहे समाजवादी पार्टी हो, वहां पर इंडिविजुअल चुनाव लड़ा गया था। समाजवादी पार्टी को तो टिकट ही नहीं, सीट ही नहीं दी गई थी वहां पर, और उसी के चलते जो है रुझान जब आया, रिजल्ट जब आया तो कांग्रेस जो है बैकफुट पर नजर आई हरियाणा चुनाव में, और उसी से जो है यहां पर उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव की बिसात बिछना शुरू गई थी। अखिलेश यादव ने पहली सूची में छह प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया था बिना रायशुमारी के इंडिया गठबंधन या राहुल गांधी से। उसके बाद दो सीटें ऑफर की थी, लेकिन उन कांग्रेस ने दो सीटें लेने से मना कर दिया था, पांच सीटों की डिमांड थी। आखिर में निर्णय यह हुआ कि नौ ही सीटों पर समाजवादी पार्टी चुनाव लड़ेगी। लिहाजा कांग्रेस का एक भी कैंडिडेट जो है उपचुनाव में वोट मांगते नजर नहीं आया। अखिलेश यादव के साथ सभाएं नहीं की है, चाहे वो अजय राय हो या फिर तमाम जो प्रदेश लेवल के नेता हो या फिर केंद्रीय लेवल के नेता हो।
तो क्या माना जाए कि जिस तरीके से समाजवादी पार्टी जो है लोकसभा चुनाव के बाद उत्साहित, अति उत्साहित नजर आ रही थी कि हम जीत जाएंगे जीत जाएंगे नौ सीटों पर, लेकिन अब जिस तरीके से रुझान आ रहे हैं, मैं परिणाम तो नहीं बोलूंगा जैसे कि आप कहते हैं, रुझान में कहीं ना कहीं आप जो समाजवादी पार्टी उसको झटका लगता हुआ नजर आ रहा है।
बिल्कुल निश्चित ही हम आपको बता दें कपिल कि जिस प्रकार से हरियाणा चुनाव में समाजवादी पार्टी को कहीं ना कहीं कांग्रेस ने बैकफुट पर रखा था, तो कहीं ना कहीं वही बदला अगर कहा जाए, तमाम राजनीतिक विश्लेषकों ने इस बात को कोट भी किया है कपिल की समाजवादी पार्टी ने वही बदला उत्तर प्रदेश में लिया। लोकसभा चुनाव पर अगर हम जाते हैं तो लोकसभा चुनाव में अगर बात की जाए, इंडिया गठबंधन बना तो जरूर था, लेकिन इंडिया गठबंधन को सबसे ज्यादा ताकत अगर किसी ने दी थी तो अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी की साइकिल ने दी थी और निश्चित ही इसका फायदा उनको देखने को मिला था। उनके सैंतीस सांसद बैठकर सदन में अब चर्चा कर रहे हैं और न सिर्फ समाजवादी पार्टी का झंडा बुलंद कर रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच में जो तस्वीर सामने आई वो आई उपचुनाव। उपचुनाव के दौरान कुछ ऐसा हुआ जब एक बार तो ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी में एक बड़ी भिड़ंत भी हो जाएगी और एक बार कहीं ना कहीं कमोबेश ये भी लग रहा था कपिल की ये गठबंधन टूट जाएगा, लेकिन उसके बाद समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने इस मामले में राहुल गांधी से बात की। क्या कुछ बातचीत हुई, क्या कुछ फैसला निकला? ये उपचुनाव में आपने साफ तौर पर देखा कि कांग्रेस इस मामले से, टिकट मांगने के मामले से पूरी तरीके से पीछे हट गई। लेकिन अब खेल यहां पर शुरू हुआ कपिल की टिकट मांगने के समय तो कांग्रेस पीछे हट गई, लेकिन जब चुनाव प्रचार की बात आई, जब जमीन पर उतरने की बात आई, तो ये मैं बहुत कह सकता हूं कि कांग्रेस के तमाम बड़े चेहरे कहीं नहीं दिखे।
किसका है? हाँ हाँ।
हमने और संजय पांडे ने साथ में पहुंचकर तमाम विधानसभा सीटों की पड़ताल की थी, वहां से लोगों से बातचीत भी की थी।
कौन सा है?
आ, आलम यह रहा कि नेता विरोधी दल माता प्रसाद पांडे जब अलीगढ़ विधानसभा में चुनाव प्रचार करने पहुंचे थे तो वहां पर वहां के सरकारों ने सवाल भी जड़ दिया कि कांग्रेस के बड़े नेता नहीं दिखाई पड़ रहे हैं, पार्टी की तो तमाम जमीनी नेता है, जो जमीनी नेता है वो यहाँ पर साफ तौर पर दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन छोटे नेता जो कार्यकर्ता थे वो तो निश्चित ही कुछ जगह पर दिखाई पड़ रहे थे, लेकिन कांग्रेस से जो एक आक्रामक रूप की उम्मीद की जा रही थी वो यूपी में कहीं दिखाई नहीं पड़ी।
क्या यार, पे लगा लगाओ मोड में तो दिखाई कैसे देगा? उनकी आवाज और हमारा नेट कैसे चलेगा?
दूसरा जो सबसे बड़ा कारण ये निकल कर आया कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस इन दोनों को जनता ने कहीं ना कहीं हाशिए पर रख दिया था, लेकिन जब ये गठबंधन था
तो चालू हो गया, मैं इसे सही कर रहा हूँ। अब मेरी आवाज उधर नहीं जा रही थी, देख लेना।
तो वो ऑफिस से होएगा ना।
तो जनता जनता को साथ दिया, जनता ने पूरी तरीके से कहीं ना कहीं उस गठबंधन साथ दिया, लेकिन उस
हो गया? अब आवाज जा रही है मेरी?
अब ये आप बताओ।
गठबंधन साथ नहीं देखा।
नहीं, अब मैं बोल ही नहीं रहा ना।
कपिल।
अभी म्यूट होएगा।
चलिए बिल्कुल नीतीश बने रहेंगे अपने साथ। हारून, क्या आपको मेरी आवाज मिल रही है?
अच्छा सर, हाँ सर, सर आवाज मिल रही है।
हारून, सीसामऊ विधानसभा सीट की बात किया, यहां पर इरफान सोलंकी की जो पत्नी है नसीम सोलंकी चुनावी मैदान में थी, समाजवादी पार्टी ने प्रत्याशी बनाया था। लिहाजा जिस तरीके से एग्जिट पोल में उनको बढ़त दिखाई गई थी और रुझानों में अब जो है मतगणना के रुझानों में नसीम सोलंकी जो है आगे नजर आ रही हैं बीजेपी प्रत्याशी के सामने, अवस्थी के सामने। तो क्या माना जाए कि जो जीत का सिलसिला इरफान सोलंकी की सीट पर, इरफान सोलंकी का दो बार के लगातार विधायक है, क्या तीसरी बार उनकी पत्नी नसीम सोलंकी इस जीत के सिलसिले को बरकरार रख पाएंगी?
जी, ऐसा लग रहा है, पूरी तरीके से लग रहा है। पांचवें राउंड के रुझान में दस हजार आठ सौ कुछ वोटों से वो आगे भी चल रही हैं। और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम बहुल वोटर है, उनको तो हिंदू वोटर, सिख और वहां पर जो भी सरदार साथी हैं, सरदार भाई हैं, वो भी उनको पूरी तरीके से वोट करते आ रहे हैं। और यही कारण है उन्हें विजयी होने का। उम्मीद यही की जाती है कि वो सीसामऊ विधानसभा से पूरी तरीके से विजयी होने के रास्ते उनके साफ नजर आ रहे हैं।
हारून, जिस तरीके से बात की है इरफान सोलंकी पे तमाम मामले दर्ज हैं, आगजनी का मामला भी दर्ज है, तमाम प्रकार के मामले दर्ज हैं। क्या ये जो बढ़त जो दिख रही है नसीम सोलंकी की, इसको क्या माना जाए? क्या वहां की जनता ने, उस विधानसभा की जनता ने, सीसामऊ की जनता ने क्या सिंपैथी के तौर तौर पर जो है वोट दिया है नसीम सोलंकी को, या फिर विकास कार्य इसके लिए माने जाएं कि विकास कार्य हुए लगातार, उसके आधार पर जनता नसीम सोलंकी को चुन रही है?
जी बिल्कुल सिंपैथी है। विकास तो उन्होंने किया ही था और विकास के साथ साथ सिंपैथी ही नजर आ रही है, क्योंकि उनकी पत्नी नसीम सोलंकी कई जगह भावुक हो चुकी और भावुक होने के बाद उन्होंने रो करके एक बात कही कि मेरे पति को छुड़वा दो, और यही बात रही कि लोगों ने उन्हें आशीर्वाद के तौर पर वोट किया है और विजय बनाने की ओर ले जाने की बात करी है।
लेकिन जिस तरीके से हमने आ, आ, अपने anaadi tv के कार्यक्रम में भी देखा था, कुछ लोग जो है बदलाव की बयार की बात कर रहे थे, बोले अब यहाँ पर इतना पानी सींच दिया जाएगा कि हरियाली हो जाएगी, और इरफान सोलंकी जो है अब जेल में है, वो कोई आ, गोल्ड मेडल लेने के लिए जेल नहीं गए हैं, तमाम आरोप हैं इसलिए वो जेल गए हैं। इस तरह की बातें जनता जनार्दन की हमने सुनी थी अपनी इसी चैनल में अनादि में। तो क्या माना जाए जिस तरीके से आधी आबादी, जो आधी जनता है वो कह रही थी, वहां की आधे जो वोटर्स थे वो कह रहे थे कि इस बार बदलाव की बयार होगी, लेकिन एग्जिट पोल को जो है जनता सच बताती हुई नजर आ रही है। एग्जिट पोल में यह भी कहा गया था कि दो सीटों जो समाजवादी पार्टी करहल और सीसामऊ का विशेष तौर पर नाम आया था, लेकिन अब जो है वो सिलसिला जारी रहेगा। तो क्या ये जो रुझान है ये परिणामों में तब्दील हो पाएंगे? हारून,
ऐसा लगता है anaadi tv का जो हमारे यहाँ एग्जिट पोल रहा वो भी पूरी तरीके से सच सामने आता दिख रहा है कि दो सीटें समाजवादी पार्टी को मिलने की बात कही गई थी। और आ, बाकी आ, यहाँ का जो मामला है वो आपके सामने है और आपके बीच में है कि जिस तरीके से उन्हें विजयी बनाने की बात अगर कहीं आती है तो उनके ससुर मुश्ताक सोलंकी, उन्होंने भी काफी काम किया था और उनके पति इरफान सोलंकी ने भी यहाँ पर बहुत काम किया, जिससे कि जनता उन्हें बहुत अच्छी तरीके से मानती है, जानती है और पसंद करती है। हाँ, योगी जी के आने के बाद थोड़ा सा बदलाव जरूर आया और नारों और वादों के बीच में यहाँ पर देखा गया कि नसीम सोलंकी आगे बढ़ती दिखाई दे रही हैं।
और चलिए हारून आप हमारे साथ बन रहेगा, सीधा रुख करेंगे संजय पांडे लखनऊ से हमारे साथ ला, ला, लगातार बने हुए हैं। संजय, बात किया है मझवा जो सीट है ये निषाद पार्टी के पाले में थी, यहाँ पर विनोद कुमार जो बिंद हैं वो सांसद थे, सांसद चुने गए थे, इसलिए सीट खाली हुई थी। लेकिन यहाँ पर इंडिया गठबंधन की तरफ से जो है बीजेपी ने इस सीट पर प्रत्याशी उतारा है, यहाँ पर सुनिस्मिता मौर्य को प्रत्याशी बनाया है। क्या लगता है कि इंडिया गठबंधन की ये सीट हो चुकी है, बीजेपी ने प्रत्याशी उतारा है, निषाद पार्टी का कब्जा रहा इससे पहले सीट पर, इस सीट में अभी बात किया है तो बीजेपी प्रत्याशी आगे चल रही हैं। क्या यहां पर जो समाजवादी पार्टी बार बार जिक्र करती थी कि शायद हो सकता है सेंध लगा दी, इसलिए उन्होंने बात किया है तो ज्योति बिंद को प्रत्याशी बनाया था कि शायद बिंद समाज का जो है वोटर जो निषाद पार्टी की तरफ जो गया था वो उनकी तरफ डाइवर्ट हो जाए। साथ ही पीडीए की बात कही गई थी, पीडीए को लेकर अखिलेश यादव बार बार बयानबाजी कर रहे थे, बार बार वोट मांग रहे थे पीडीए को लेकर, तो क्या उस पर अखिलेश यादव की जो सोच थी पीडीए को लेकर वहां पर पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है?
बिल्कुल बता दें कपिल जी, जिस प्रकार से ये उपचुनाव हुआ है, उपचुनाव में दो चीजें बहुत अहम रही हैं। एक तो अखिलेश यादव का ये बयान कि इस चुनाव के बाद सीएम योगी का काउंटडाउन शुरू हो गया और वो हटने वाले हैं, क्योंकि अखिलेश यादव ये सीधा टारगेट कर रहे थे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कि अगर उपचुनाव में थोड़ा भी इधर उधर रिजल्ट हुआ लोकसभा की तरह तो योगी आदित्यनाथ हट जाएंगे। जनता के मन में एक रूमर फैला रहे थे, जनता के बीच में एक भ्रम फैला रहे थे, तो वो हुआ नहीं। योगी आदित्यनाथ ने पूरा सम्मान किया और जनता के बीच में गए, अपनी बातों को रखा जनसभाएं की, तो चाहे वो मझवा हो मिर्जापुर की या फिर खैर हो अलीगढ़ की, यहाँ पे भी बहुत जबरदस्त तरीके से लड़ाई देखी जा रही थी। उसके बाद कुंदरकी सीट, जहां पे ये माना जा रहा था कि मोहम्मद रिजवान एग्जिट पोल में भी, जी न्यूज के एग्जिट पोल में दिखाया गया कि वहां से चुनाव जीत रहे हैं, फिलहाल अभी वो पीछे हैं ठाकुर रामवीर सिंह से। तो ऐसी स्थिति में जो पोस्टर वार जारी हुआ लोकसभा चुनाव में, जिस प्रकार से सपा ने सैंतीस सीटें जीते थे, वो कहीं ना कहीं उनके अंदर एक आत्मविश्वास जगा था कि मैं उपचुनाव में भी उसी रिजल्ट को कायम रखूंगा। पीडीए का नारा उनके लिए लोकसभा चुनाव में एक वरदान साबित हुआ था। हालांकि इस चुनाव में अगर देखा जाए कपिल जी, तो जिस प्रकार से हरियाणा में योगी आदित्यनाथ ने सबसे पहले आगरा में बयान दिया था कि बटेंगे तो कटेंगे, और हरियाणा में जिस प्रकार से वो उनका वो बयान एकदम वायरल हुआ और छा गए योगी, उसके बाद में पूरे उत्तर प्रदेश में इसी के आधार पर चुनाव हुआ। अखिलेश यादव की पीडीए का जो कार्ड भारतीय जनता पार्टी ढूंढ रही थी, वो योगी आदित्यनाथ ने के एक बयान से बटेंगे तो कटेंगे के नारे ने पूरा कर दिया है। तो कहीं ना कहीं जब जिसके भारतीय जनता पार्टी के नेता मंत्री सब लोग वहां पहुंचे तो हिंदू थोड़ा सा एकजुट हुआ, और जब वो मतदान करने गए, और दूसरी चीज भारतीय जनता पार्टी के जो नेता मंत्री जा रहे थे वो एक बात और कह रहे थे, हम लोग वहां गए थे, नीतीश जी भी थे, और जनता भी कह रही थी कि ये कोई सत्ता परिवर्तन का चुनाव नहीं है, इससे कोई सत्ता में कोई फर्क नहीं होगा, कोई मुख्यमंत्री नहीं बदल जाएगा, कोई मंत्री नहीं बदल जाएगा। अगर हम जो सरकार में है उन लोगों के साथ जाएंगे तो हो सकता है हमारी विधानसभा, हमारे लोगों का विकास हो। तो कहीं ना कहीं ये विकास के मुद्दे पर भी चुनाव लड़ा गया है, पोस्टर वार पे भी चुनाव लड़ा गया है, और जो धार्मिक एंगल रहा है, थोड़ा सा बटेंगे तो कटेंगे, बांग्लादेश में जिस प्रकार के हालात पैदा हुए थे, तो यहाँ पे लगातार जो मीडिया सक्रिय थी, जन जन तक ग्रामीण क्षेत्रों में भी लोग बांग्लादेश के हिंदुओं का दुर्दशा देखे, तो उस आधार पे वो बयान बहुत ज्यादा काम किया हमें जहां तक लगता है, क्योंकि लोग भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में गए, इसीलिए सात सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है अभी जो रुझान चल रहा है उसमें। कपिल जी।
आप बिल्कुल आप हमारे साथ बनेगा संजय और नीतीश का रुख करेंगे। नीतीश, बात की जाए जिस तरीके से संजय ने कहा है कि पीडीए को लेकर जो लोकसभा में अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी काफी आगे नजर आई थी, रुझान और जो परिणाम आए थे उसमें भी उनको बढ़त मिली थी और इंडिया गठबंधन में एक बड़ी पार्टी के तौर पर समाजवादी पार्टी जो है उभरी थी। इस बार लेकिन पीडीए फॉर्मूला जो है कार कारगर साबित नजर नहीं आ रहा है। तो कहा जाता है जिस तरीके से बीजेपी के नेता बार बार कह रहे थे कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है, तो वो उनका बयान जो है सच साबित होते हुए नजर आ रहा है। और कहीं ना कहीं अखिलेश जो बात की जाए योगी आदित्यनाथ का बयान बटेंगे तो कटेंगे, वो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव के पीडीए पर भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है, जिस तरीके से जो रुझान आ रहे हैं। नीतीश
हाँ बिल्कुल, अगर कपिल हम आपको एक बात कहें तो जो सबसे बड़ी बात निकल कर आती है, ये कहा जाता है कि परिवर्तन जो है वो प्रकृति का नियम है। भारतीय जनता पार्टी ने न सिर्फ इसको ग्राह्य किया बल्कि उसका अनुपालन भी पूरी तरीके से सुनिश्चित किया। संविधान और पीडीए के मुद्दे पर कहीं ना कहीं लगातार भारतीय जनता पार्टी पिछड़ रही थी, लेकिन निरंतर उनके प्रयोग के बीच में एक नारा निकला, बटेंगे तो कटेंगे। तो मौजूदा समय में जो हालात है बांग्लादेश से, उससे वो रिलेट करते हुए भारत में भी पूरी तरीके से चर्चित हुआ। प्रशंसा करनी होगी सीएम योगी आदित्यनाथ की कि लगातार तमाम राजनीतिक दलों के द्वारा उनके नाम पर डायरेक्ट कुठाराघात किए जा रहे थे। आ, मैं बहुत गंभीरता से कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने सीएम योगी के ऊपर पर्सनल व्यक्तिगत कमेंट भी किए जा रहे थे कि ये आखिरी है और कहीं ना कहीं, हालांकि भारतीय जनता पार्टी के नेता ये लगातार कह रहे थे कि समाजवादी पार्टी काट की हांडी है, बार बार नहीं चढ़ेगी, तो उनकी भविष्यवाणी तो सच साबित हुई है। लेकिन इन सबके बीच में जो सबसे बड़ी बात निकल कर आई कि सीएम योगी की प्रतिष्ठा खासकर दांव पर लगी थी, क्योंकि अगर हम थोड़ा सा पीछे समय में जाते हैं तो लोकसभा के चुनाव में जब उत्तर प्रदेश में, क्योंकि दिल्ली के केंद्र का रास्ता उत्तर प्रदेश से होता हुआ जाता है और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने कहीं ना कहीं बीजेपी को एक बड़ा झटका दिया था, उसके बाद सीएम योगी पर लगातार बड़े सवालिया निशान लग रहे थे। तो ऐसे में उपचुनाव की पूरी जिम्मेदारी सीएम योगी आदित्यनाथ ने उठाई, उसका निर्वहन किया, धुआंधार प्रचार किया, धुआंधार रैलियां की, तो कहीं ना कहीं उसका असर साफ तौर पर देखा जा रहा है।
जी
हालांकि विपक्ष ने यह सवाल जरूर उठाया कि सीएम योगी को अकेले चुनाव की जिम्मेदारी इसलिए दी गई है कि अगर उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी हारती है तो उसका ठीकरा केंद्र के तमाम, जो विपक्ष कहता है कि केंद्र के तमाम नेता सीएम योगी पर डाल देंगे, लेकिन अब कहीं ना कहीं पासा कपिल जी उल्टा पड़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि जो तमाम बयानबाजियां थी वो हवा में हो गई और निश्चित ही जो मेहनत की सीएम योगी आदित्यनाथ ने ग्राउंड पर जाकर एक एक जनपद में एक एक विधानसभा पे कई कई ताबड़तोड़ रैलियां, यही नहीं अलीगढ़ की बात करें तो अलीगढ़ में सीएम योगी ने रोजगार का पिटारा खोल दिया, कहीं ना कहीं बड़ी संख्या में युवा उनके साथ जुड़ गया।
बिल्कुल
अंबेडकर नगर में अगर देखा जाए तो अंबेडकर नगर में लगातार रोजगार मेला चलता रहा, उसमें तमाम युवाओं को नौकरी मिली। तो कहीं ना कहीं सीएम योगी ने जो संदेश देना चाहा वो सिर्फ भाषणों के माध्यम से, तो कागजों के माध्यम से नहीं दिया, वो धरातल से दिया और उसकी नजीर इस उपचुनाव में देखने को मिल रही है।
बिल्कुल नीतीश जी
हालांकि ये बात अभी जरूरी है इसमें तमाम राजनीतिक दल अपना विलाप शुरू कर देंगे, लेकिन इस बात से वो दूर रहते हैं कि धरातल पर प्रयास कैसे किए जाते हैं। एक महत्वपूर्ण बिंदु और आता है कपिल कि लोकसभा चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी का जो तमाम कार्यकर्ता था वो हतोत्साहित हो गया था, वो परेशान हो गया था, उसको ऐसा लग रहा था कि बीजेपी की सरकार कहीं ना कहीं जाने वाली है और इसके बीच में एक माहौल ये भी बनाया गया कि सीएम योगी को हटा दिया जाएगा, लेकिन इसके बावजूद भी सीएम योगी लगातार कार्य करते रहे। फिर चाहे उत्तर प्रदेश में सियासत उत्तर प्रदेश के भीतर ही खेली गई, जहां पर ब्रजेश।
बिल्कुल नीतीश, कहीं ना कहीं जो रुझान आ रहे हैं, अब देखना होगा कि ये रुझान जो है परिणामों में कितना तब्दील हो पाएंगे और कितना नहीं। क्या इन उपचुनावों से जो है नौ सीटों पर समाजवादी पार्टी जो है, जो अपना जीत का मंत्र लेकर चली थी, वो कितना कामयाब होगी, या सीएम योगी का जो बयान था बटेंगे तो कटेंगे, तो वो कारगर साबित होता हुआ यहाँ पर नजर आ गया। सब चीज देखना दिलचस्प होगा। शाम पांच बजे तक जो है तस्वीर साफ हो जाएगी। फिलहाल के लिए आप तीनों जो हमारे साथ जुड़े हैं, संजय पांडे आप, नीतीश मिश्रा जी, साथ ही हारून जाफरी जी, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। तो उत्तर प्रदेश में नौ विधानसभा सीटों पर जो है उपचुनाव की मतगणना जारी है। रुझानों में सात सीटें पर बीजेपी आगे, तो बात की जाए दो पर समाजवादी पार्टी आगे है। फिलहाल की खबरों में बस इतना ही और आप बने रहिए anaadi tv के साथ। नमस्कार।